भीलवाड़ा पुलिस में तैनात एक महिला सब इंस्पेक्टर ने पूर्व भाजपा नेता पर शादी का झांसा देकर कई बार दुष्कर्म करने का आरोप लगाते हुए पुलिस में मामला दर्ज करवाया है। महिला ने एफआईआर में एक अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक सहित पूर्व बीजेपी नेता के पीए बॉडीगार्ड सहित बारह व्यक्तियों को आरोपी बनाया है। अजमेर जिला परिषद की वर्तमान जिला प्रमुख एवं पूर्व विधायक सुशील कंवर के पति पूर्व बीजेपी नेता भंवर सिंह पलाड़ा के खिलाफ भीलवाड़ा के प्रतापनगर थाने में दर्ज कराई गई दुष्कर्म की एफआईआर में एक अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक संजय गुप्ता का नाम भी शामिल है। पीड़िता पुलिस सब इंस्पेक्टर ने आरोप लगाया कि भीलवाड़ा पुलिस लाइन स्थित उसके क्वार्टर पर भंवर सिंह पलाड़ा ने वर्ष 2018 से वर्ष 2021 तक कई बार शादी का झांसा देकर उसके साथ दुष्कर्म किया, जिसके सबूत भी उसके पास हैं। महिला पुलिस सब इंस्पेक्टर मूलतः अजमेर ज़िले की निवासी है। महिला द्वारा दर्ज कराई गई एफआईआर में अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक संजय गुप्ता के साथ पलाड़ा के driver Ravindra, PA Kishanpuri, bodyguard Karan के साथ बजरंग, विजय, मनीषा, धीरज और महिला कांस्टेबल रश्मि व शिव बन्ना का भी नाम शामिल है। दर्ज मामले में महिला सब इंस्पेक्टर ने लिखा है कि वर्ष 2018 में पलाड़ा से ट्रांसफ़र के लिए नागौर के तत्कालीन अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक संजय गुप्ता के कहने पर उसने संपर्क किया। विधानसभा चुनाव के दौरान भंवर सिंह पलाड़ा भीलवाड़ा पुलिस लाइन स्थित उसके क्वार्टर पर आए और रिवॉल्वर दिखाकर दुष्कर्म किया। महिला द्वारा विरोध करने पर भी शादी का झांसा दिया। इसके बाद तीन साल तक कई बार अलग अलग स्थानों पर वो महिला से दुष्कर्म करता रहा। पीड़िता ने अपनी रिपोर्ट में यह भी लिखा है कि अप्रैल 2021 में उसके साथ जोधपुर में भंवर सिंह पलाड़ा और अन्य लोगों ने मारपीट की तथा फ़ोटो वायरल करने की धमकी भी दी थी। पीड़िता ने यह भी आशंका व्यक्त की है कि उसकी हत्या की जा सकती है या उसे किसी गंभीर मामले में फंसाया जा सकता है। पीड़िता की प्रतापनगर थाने में दर्ज एफआईआर पर भीलवाड़ा के एसपी आदर्श सिद्धू ने जाँच शुरू करते हुए शाहपुरा की अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक चंचल मिश्रा को जाँच सौंपी। चंचल मिश्रा इससे पूर्व आसाराम को इंदौर से गिरफ़्तार कर जोधपुर लाई थी और दो सिपाहियों की हत्या के मुख्य आरोपी राजू फौजी के मामले की जाँच भी चंचल मिश्रा ही कर रही हैं। अजमेर की जिला प्रमुख का चुनाव लड़ने के लिए सुशील कंवर पलाड़ा और उनके पति भंवर सिंह पलाड़ा बीजेपी से बागी होकर कांग्रेस का समर्थन किया था। तब से बीजेपी ने दोनों पति पत्नी को छह साल के लिए पार्टी से निष्कासित कर रखा है। भंवर सिंह पलाड़ा की पत्नी सुशील कंवर पलाड़ा विधायक भी रह चुकी हैं।